suma.so कमप्यूटर M12 घु का में पार्ट है क्या कहते है कि इस डा में पार्ट आफ दा कंप्यूटर सिस्टम इसमें कोई क्या चीज़ चाह मिले है इट इंक्लूड़्स मदर बोर्ड पावर स्प्लाई ड्राइब ड्राइब जैसके ड्विदी इजिटल परस्टाइब डिस्क और हर्ड डिस्क और दा में कंपोनेंट्स और कंप्यूटर केसिंग यानि सिस्टम यूनिट जो है वो कंप्यूटर सिस्टम का वो एहम हिस्सा है जिसके अंदर कौन-कौन से पार्ट्स उसके अंदर कौन-कौन से यह सारी उस कंप्यूटर केसिंग के अंदर जो है वो लगी होती है इसके अलावा आपके तमाम जो इन्पूट आउट्पूट डिवाइसिज हैं वो भी इस सिस्टम यूनिट से के साथ कुनेक्टिड होते हैं थ्रू डिफ्रेंट पॉर्ट्स आल दा इन्पूट आउट्पूट डिवाइसिज आर कुनेक्टिड टू दा सिस्टम यूनिट थ्रू पॉर्स यह जितने भी कीबोर्ड है माउस है प्रिंटर्स होगेरा स्कैनर्स होगेरा जितने भी इन्पूट आउट्पूट आपके डिफाइसिज है वह सारे जो है वह सिस्टम यूनिट के साथ कुनेक्टिड होते हैं तुरू डिफ्रेंट पॉर्ट्स के ज़ई हैं और दूसरा एक लेमन एक आम आदमी के जबान में जो है इसको टावर केसिंग भी कहते हैं और कंप्यूटर केसिंग भी कहते हैं यानि इसके और भी नाम हैं तावर केसिंग या फिर आप इसको क्या कहते हैं कंप्यूटर केसिंग इसके अंदर जो सबसे important इसका part है उसको भी हम आप जो है उसको discuss करेंगे Motherboard Motherboard system unit का सबसे main circuit है जो इसके अंदर system unit के अदर लगा होता है यह इसको आप कहा सकते हैं Motherboard is the main circuit board of the system unit यह किन किन चीज़ों पर मुझे लोता है इसके अंदर इंक्ल्यूड़ सबसे important microprocessor इसके लाबा expansion cards इसके लाबा IC chips इसके लाबा आपकी RAM वोगेरा and other electronic components Motherboard वो main circuit है system unit का के जितने भी devices है input devices है output devices है आपका processor है expansion cards वगेरा है इसके लाबा IC chips वगेरा हो गए इसके अंदर मुख्रिफ connectors हो गए मुख्रिफ electronic components वो सब के सब जो है वो इस motherboard के साथ connected होते हैं और इसके लाबा इसके अंदर बहुत सी बसी भी जो है लगे होते हैं जो electric pathways होते हैं इसके उपर printed होते हैं जीता क्राम क्या होता है कि यह information को computer के अंदर यह इसके अंदर components लगे हो है information को एक component से दूसरे component तो तक जो है वो इसको जो है वो ट्रांस्विट करती है लेडाती है यानि इसके अंदर बसी दोती है बस इसक्या है अलेक्ट्रिक pathways है जो क्या होते है प्रिंटेड अंदर बोर्ड इन बसीस का काम क्या है कि information जो है स्वंदिर्ट्ट्राइब टॉस्ट्राइब टॉटेए अंदर बसेंस्ट्राइब ट्रस्में शी हों थो तो दिए components of the computer system unit भी कह सकते हैं computer भी कह सकते हैं इसके लावा जितने दी input output devices है peripheral devices है peripheral devices उनको कहते हैं जो computer के इर्दगिर रखे होई devices उसमें keyboard भी है mouse भी है printer है scanner है speakers है यह वो devices जो computer के इर्दगिर रखे जाते हैं peripheral devices कहा जाता है वो सब के इसके इंपूट अडवाइस भी आए जाते हैं output भी devices आ जाते हैं वो सारे जो है वो इसके साथ connected होते हैं इस mother board के साथ जो है वो connected होते है और जो इसकी block diagram बनती है आप इसको क्या कह सकते हैं कि सरकट की जो है वो एक diagram है जिसके अदर PCI slots है RAMS की slots बनी हुई होती है इसके अंदर, एक microprocessor का socket होता है इसके अंदर और इसके लावा जो input आप, word for devices, keyboard, mouse वगरा लगाते हैं उनकी अलगा ports उसके अंदर बनी हुई होती हैं जो आप speaker वगारा connect करते हैं उनकी अलग से ports इसके अंदर बनी हुई होती हैं अगर आप कोई expansion card साउंड कार्ड हो गया, आपके वीडियो कार्ड हो गया जो इसको वीडियो को enhance करने के लिए, sound को enhance करने के लिए, वो building भी आपके mother board के उपर मौझूद होते हैं और नहीं तो आप जो है वो अलग से भी जो इन expansion card को, जो expansion card गा रहता है, इनके अंदर PCI slots में लगा कर आप उ जो उसकी ability है, उसको enhance कर सकते हैं, फिर इसका एक है, माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर जो है, वो एक main chip है, motherboard के उपर, जो क्या काम करती है, कि जितनी भी computer के अंदर activities हो रही होती है, जो computer के अंदर उनको वो control करता है, इसलिए इसको brain of the computer भी कहा जाता है, तो क्या कहेंगे, it is a main chip, on the motherboard which control all the activities of the computer, जो भी activities हो रही है, उन सब को यह क्या करता है, करता है, control करता है, इसको brain of the computer भी कहा लाता है, it is also known as brain of the computer, computer, it is made up of silicon, silicon से जो है यह बनी होती है, और इसको आम तोर पर CPU भी कहा जाता है, जिसको क्या कहते हैं, central processing unit, या आप सिंप्ली इसको क्या कह सकते हैं, प्रोसेसर भी कहते हैं, प्रोसेसर भी कहते हैं, या या और सिंप्ली प्रोसेसर, और इसके लावा, इसके दू हिससे होते हैं, control unit, और arithmetic logic unit, और registers जो है, वो इसके दर मजूद होते हैं, यह यह तीन हिसों पर यह बुश्तमीर होता है, एक को हम कहते हैं, ALU, arithmetic, logic, unit, control unit, और register, यह तीन हिसों पर मुझको मिला है, arithmetic logic unit, control unit, और register, इसकी जो है, general या block diagram जो है, वो इस तरह बनाई जाती है, यह आपका, ALU, यह आपका control unit, यह आपके, registers, यह आपस में instructions जो है, वो एक दूसरे को भेजते हैं, यह इसकी block diagram है, microprocessor की, अभी जो मैंने जिकर किया है, इसके तीन पार्ट्स का, arithmetic logic unit, control unit, और registers, यह क्या होते हैं, इसको भी हम discuss करते हैं, सबसे पहले है, ALU, arithmetic logic unit, arithmetic logic unit, microprocessor का, वो unit है, जो computers के अंदर, जो मुख्तिरिफ किसम की calculations, जो है, mathematical calculations, जो है, वो परफार्म होरे होती हैं, उनको यह handle करता है, तो इसको क्या कहेंगे, यह वो पार्ट है, जो क्या काम करता है, mathematical calculations and comparisons, दो काम करता है, mathematical calculations और comparison, यह इसके अंदर फिर दो unit होते हैं, एक कौन कहते हैं, AL unit, और दूसरे का ना होता है, logic unit, जो आपके mathematical calculations हैं, जिसरे आपके पास addition है, subtraction है, multiplication है, devian है, वो आपका arithmetic unit, यह है, वो unit जो है, वो उसको क्या करता है, perform करता है, और आपका जो logic unit है, वो आपके compareion, compareion कहते हैं, के numbers को आपस में compare करना, alphabets को आपस में compare करना, जिस तरह less than, equal to, greater than, इनको logical operator करते हैं, वो इसका logic unit जो है, वो उसको perform करता है, यानि यह कौन से action perform करता है, addition, subtraction, multiplication, and devian, जब जब आपका ये unit जो है, वो क्या करता है, compareion करता है, between numbers, आपके numbers हो गए, and alphabets, letters वो गएरा, जैसे आप mathematics में पढ़ते हैं, less than, equal to, and greater than, यानि ये less than, ये आपका equal to, ये आपका greater than, यानि लॉजिकल कंपारियन जो है ये यूनिट जो है mathematical calculation, addition, subtraction, multiplication, division और कंपारियन बेट्वीन बेट्वीन नंबर्स एंड अलफाबेट्स जैसे less than, equal to, greater than ये वाले जो है वो function जो है वो perform करता है इसके बाद है control unit see you computer के अंदर जितने भी operations perform हो रहे होते हैं वो ये control unit जो है उनको क्या करता है control करता है यानि इसको क्या करता है controls the operations of all the components of the computer control the operations of all the components of the computer computer यानि computer एके अदर जितने भी activities हो रहे हैं,zतने भी operations हो रहे हैं परोड़ करता है memory जो है फ्री प्रोड़ करता है इनके अदर जो है वो क्या करता है पर बाद में उनको एग्सीक्यूट करता है और इसके लावा ये कॉडिनेशन पैदा करता है between different जो है आपके उसके अदर जो devices लगे हुए हैं उनके अदर जो कॉडिनेशन का जरीया है वो भी आपका control unit है मिसाल के तोर पर मैं आपको example देता हूँ एक छोटा सा यानि हम mathematical question करते है कि 2 multiply by 4 is equal to 8 तो जब आप computer से इसको ये input देंगे तो आपका control unit जो है arithmetic logic unit को alert करेगा कि उसके आपके पास एक question है आप इसको solve करें तो arithmetic logic unit जो है वो इसको solve करेगा solve करने के बाद जो result होगा वो फिर control unit को send करेगा control unit फिर आगे दूसरे device जो coordinate करेगा कि result जो है वो आपके monitor की screen के उपर भी display हो अगर आप इसका print आउट लेना चाहते हैं तो फिर वो seamless generate करेगा ऐसी information generate करेगा कि वो printer को alert करेगा कि ये edge जो है वो आप किसी page के उपर भी आप उसको क्या कर सके print कर सके registers registers जो है वो small memory units है microprocessor के अंदर क्या कहते हैं इसको small in the processor यानि जो क्या काम करते हैं जो temporary storage याई data को कुछ आज़ी वक्त के लिए अपने पास उसको store करते हैं और फिर उसके बाद उसको execution के लिए जो है वो आगे प्रोगाई अज़ीशन के जो बहुरे यह उती है तुसरे म यहाई अगर अगे उसको instruction देते हैं तो यह आप register जो है उस instructions को कुछ वक्त के लिए अपने पास store रखेंगे उसके बाद जैसे output भी उसको output के लिए आगे जाएंगे तो register ये क्या हो जाते हैं? MPT हो जाते हैं और next instructions के लिए जो है वो अपने आपको क्या करते हैं? त्यार कर लेते हैं जब वो instructions भी perform execute हो जाती है तो फिर जो next दूसरी आपने वाली instructions है उसके लिए अपनी जगा को वो क्या करते हैं? खाली करते हैं बहुत से register इसके अंदर इस्नावाद होते हैं उनको मुख्रिफ नाम है इसका instruction register accumulator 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 इसके लावा भी बहुत से जो है वो क्या किये जाते हैं यूज किये जाते हैं